श्रीफल न्यूज़ परिवार की प्रस्तुति। श्रीफल न्यूज़।
चैतन्य वन में महामस्तकाभिषेक आज। श्री दिगंबर जैन चैतन्य वन सोनागिरी तीर्थ क्षेत्र पर आचार्य श्री 108 vardhaman sagar ji महाराज ससंघ सानिध्य में 1 जनवरी को बाहुबली भगवान का महामस्तकाभिषेक हो रहा है। आचार्य श्री यहाँ ससंघ चवालीस पिच्छी शीतकालीन वाचना हेतु विराजमान है। संघ के अल्प प्रवास के दौरान श्रावक श्राविकाएं धर्म लाभ ले रही हैं। आचार्य श्री ससंघ शीघ्र ही विहार कर श्रवण बेलगोला की ओर कदम बढ़ाएंगे। रिपोर्ट सन्मति जैन, सनावद। आज भक्तामर महामंडल विधान। रविवार 1 जनवरी दोपहर 1 बजे से अलीगढ़ में श्री भक्तामर महामंडल विधान हो रहा है। आचार्य श्री 108 विभक्त सागर जी महाराज सत्संग के पावन सान्निध्य में अलीगढ़ जैन समाज नव वर्ष का स्वागत धार्मिक अनुष्ठान के साथ कर रहा है। आयोजन श्री 1008 चंद्र प्रभु पल्लीवाल दिगंबर जैन मंदिर पालकी खाना अलीगढ़ में हो रहा है। Bureau report, Shreephal news. सिद्ध चक्र मंडल विधान, धर्म लाभ लेने उमड़े श्रावकजन। इंदौर का पश्चिमी क्षेत्र जैन धर्म प्रभावना से महक रहा था। महावीर बाग से भव्य शोभा यात्रा खालसा स्टेडियम पहुंची और प्रारंभ हुआ सिद्ध चक्र मंडल विधान, जहां नव वर्ष के शुभ स्वागत के लिए धर्म लाभ की चाह में श्रावकजन मानो उमड़ पड़े हो। मुनि श्री डॉक्टर प्रणाम सागर जी महाराज के सानिध्य में हो रहा दो दिवसीय भव्य आयोजन आज अपने चरम पर है। Bureau report, Shreephal news. आरिका 105 श्री सौभाग्यमती माताजी सत्संग के पावन सानिध्य में सागवाड़ा के समीप ओबरी में तीन दिवसीय श्री नवग्रह विधान प्रारंभ हुआ। नववर्ष की स्वागत बेला को धर्ममय बनाकर ओबरी जैन समाज आरिका श्री के सानिध्य में पुण्य लाभ ले रहा है। विधान में समाज का युवा वर्ग भी पूर्ण उत्साह से शामिल हो रहा है। Bureau report, Shreephal news. जीन शरणम तीर्थ पर सांस्कृतिक संध्या। मुनि श्री पुलक सागर जी महाराज के सानिध्य में जीन शरणम तीर्थ पर 31 दिसंबर की रात्रि 2016 की विदाई और 2017 के स्वागत में पुलक जन चेतना मंच परिवार के सदस्यों ने सांस्कृतिक प्रस्तुति देकर किया। देश भर से मंच परिवार के लोग जीन शरणम तीर्थ वापी के पास पहुंचे और धार्मिक अनुष्ठानों के साथ धर्ममय वातावरण में यह आयोजन मनाया गया। Bureau report, Shreephal news.